इस वर्ष खरीफ की फसल के लिए कर्ज लेकर खेती करने पर भी खेत समाधानकारक उत्पादन नहीं मिलने और कर्ज के बोझ से परेशान किसान ने कीटनाशक जहरीली दवा का प्राशन कर आत्महत्या करने की घटना सामने आई। प्राप्त जानकारी के अनुसार Nagpur के कामठी तहसील अंतर्गत आने वाले खैरी ग्राम के किसान योगेश धनराज धांडे की खैरी गांव में खेती है। खेत में फसल लेने के लिए इस वर्ष उन्होंने कर्ज लिया था। पारिवारिक सूत्रों ने बताया कि इस वर्ष उनके खेत में फसल अच्छी नहीं हुई थी। ऐसे में फसल और कर्ज को लेकर योगेश इन दिनों काफी परेशान रहता था। इसके अलावा उनके पिता की कोरोना की वजह से दो माह पूर्व ही मौत होने से भी वह काफी मायूस सा रहने लगा था। सोमवार की रात को योगेश ने किसी कीटनाशक दवा का प्राशन करने से उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। परिजनों ने तुरंत ही उनको कामठी रोड स्थित आशा अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उपचार के दौरान मंगलवार की शाम करीब पाँच बजे उसकी मौत हो गई। मृतक गांव के सरपंच मोरेश्वर कापसे के भतीजे बताए जा रहे हैं। घटना की जानकारी मिलते ही कामठी के जूना पुलिस थाने के कर्मचारियों ने अस्पताल पहुंचकर पंचनामा किया और आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर जांच आरंभ कर दी।